Hello everyone, I welcome you all once again to this channel Prabhavi competition. Hub मैं सबका स्वागत करता हूं। और आज जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि एक जो हमारा एग्ज़ाम है बिहार एसएससी का एग्ज़ाम, जो कि संभावित है छब्बीस सत्ताईस, लेकिन मैं क्या बताऊं, दुखी कर देता है आयोग। बिहार के जितने एग्ज़ाम हैं आपको दुखी करने वाले ये सब एग्ज़ाम आयोग है। कोई ये नहीं सोचता कि जो स्टूडेंट है वो क्या सोच रहा है, उसको क्लियर नहीं किया जाता है कि कब एग्ज़ाम होगा, क्या होगा। इतनी सारी अनसर्टेनिटी हो जाती है ना कि बंदा ऐसे ही परेशान हो जाता है। इतनी सारी अनसर्टेनिटी ये कर देते हैं कि बंदा इतना परेशान हो जाता है। अब देखो, ये एक नोटिफिकेशन आया था नौ सितंबर को। नौ सितंबर को एक नोटिफिकेशन आया कि भैया एग्ज़ाम छब्बीस और सत्ताईस नवंबर को होगी। और आज क्या तारीख हो गया? दो तारीख हो गया, दो नवंबर। यार नौ सितंबर को आपने एक दो महीने पहले एक नोटिफिकेशन दिया, उसके बाद क्या आपका एक भी फ़र्ज नहीं बनता है कि बीच में एक और नोटिस दिया जाए कि हाँ भैया चयन हो गई है, इस एग्जामिनेशन सेंटर का चयन हो गया है, आपका एग्ज़ाम होगा ही होगा? क्या नहीं बनता है? आपने एक कैलेंडर दे दिया, लेकिन हम जानते हैं कि कितना ये कैलेंडर ये लोग फॉलो करते हैं, इसलिए गुस्सा आता है। इसलिए क्योंकि देखो बीपीएससी का भी कैलेंडर आया, बोला गया कि भैया क्या होगा कि सिक्सटी एट का नोटिफिकेशन आ जाएगा और आठ जनवरी को पेपर हो जाएगा। कहाँ हुआ? हो गया क्या? नहीं हुआ ना, और नहीं होगा, अभी तक तो वैकेंसी नहीं आई है, आगे ही बढ़ेगा वो। तो मैं ये यूपीएससी का कैलेंडर होता तो सभी एकदम निश्चिंत होते, सारे स्टूडेंट जितने कैंडिडेट हैं सारे निश्चिंत होते, कोई डाउट ही नहीं था। क्योंकि ये बिहार का है और इतनी सारी अनसर्टेनिटी ये लोग कर देते हैं, क्रिएट करते हैं जानबूझ के ये ड्रामा, क्योंकि इतना भी मुश्किल नहीं है। एक अरे यार आप, आप एक कमीशन हो, एक बहुत ही इस्टेब्लिश्ड आप एक बॉडी हो, आपके आदेश पे सेंटर सिलेक्शन होता है, आपके आदेश पे पूरा मैकेनिज्म काम करने लगता है, तो क्या आप बोल के आप इतना भी नहीं कर सकते? मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये लोग नहीं लेंगे छब्बीस सत्ताईस को, लेकिन जिस हिसाब से इनका स्पीड चल रहा है, जिस हिसाब से इनकी तैयारियां चल रही हैं, जिस हिसाब से ये अनसर्टेनिटी क्रिएट कर रहे हैं, पता नहीं होगा कि नहीं। एंड uh, शायद हो जाए तैयारी। तो कुछ लोग बोल रहे हैं कि तैयारियां तो चल रही हैं, तैयारियां कर रहे हैं लोग, ऐसा मैंने भी पता करने का कोशिश किया तो चल रही हैं तैयारियां। लेकिन यार किसके साथ खिलवाड़ करना चाहते हो? अगर लास्ट टाइम आपकी तैयारी नहीं हो पाई तो बच्चे तो तैयार कर रहे हैं, लेकिन उनका आप मनोबल डाउन कर दोगे। आप अब आपको लगता होगा कि नहीं यार क्या क्या दिक्कत है इससे, छब्बीस को नहीं होगा, एक महीने बाद हो जाएगा। लेकिन यार बात है कंटिन्यूटी की, बात है सर्टेनिटी की, बात है माइंड सेटअप की। आदमी का माइंड सेटअप हो जाता है जब उसको पता चल जाए कि हाँ मुझे इस दिन पक्का ही एग्ज़ाम देना है, और उससे उस दिन नहीं हुआ तो उसका मतलब जो है ना मेमोरी और उसका माइंडसेट एकदम डाउनफॉल आता है। फिर वो कई दिनों तक बैठा रहता है कि यार क्या करूँ क्या नहीं करूँ। जैसे कि मैं बता रहा हूँ बीपीएससी वाले कैंडिडेट जो होंगे मैक्सिमम जो एग्ज़ाम दे के आए हैं वो पक्का एग्ज़ाम के रिजल्ट का वेट कर रहे हो। हालाँकि ये गलत है, लेकिन क्यों इतना टाइम लेना है, मैं आयोग की बात कर रहा हूँ, जल्दी से जल्दी करा दो यार, क्या दिक्कत है। तो अभी तक देखो कोई सूचना आई नहीं है, इस पर खुल के आयोग को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ही कर देना चाहिए कि भाई एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम लिया जाएगा। और दिक्कत तो उनको हो जाती है, बहुत ऐसे कैंडिडेट होंगे नाइन लाख प्लस में, बहुत ऐसे कैंडिडेट होंगे जो दूर दूर से आते हैं एग्ज़ाम देने, जो कहीं दिल्ली रह रहा है, जो कहीं और ही है, एग्ज़ाम भरा हुआ है, तैयारी भी कर रहा है, वो अपना टिकट कैसे लेगा यार। पता है सबको बिहार की ट्रेनों में एक डेढ़ महीना दो महीना पहले रिजर्वेशन फुल हो जाता है। अब आपने ना एडमिट कार्ड जारी किया अभी तक, ना आपने कोई सूचना दी कि भैया एक नौ सितंबर को दे दिया, उसके अलावा कोई सूचना ही नहीं दिया, तो कैसे कोई टिकट लेगा, ये भी एक दिक्कत है। फिर आप बात ही है बा, बात की आप सेंटर कहाँ देते हो। सेंटर आप गर्ल्स का तो ठीक है, गर्ल्स का तो आप दे देते हो होम सेंटर, लेकिन बॉयज़ का आप फेंक देते हो एक एक छोर से दूसरे छोर, गंगा के इस पार गंगा के उस पार कर देते हो, ईस्ट वाले को वेस्ट में फेंक देते हो। जैसे किसी का गोपालगंज डिस्ट्रिक्ट है तो उसको पूर्णिया दे देगा। अब बताओ यार, पूरा 400 किलोमीटर पार करके जाओ, ऐसे ही होता है, उल्टा पुल्टा, नॉर्थ को साउथ, साउथ को नॉर्थ, ईस्ट को वेस्ट, वेस्ट को ईस्ट, ऐसे कर देते हैं। तो ये भी एक गलत तरीका है। ठीक है यार, सौ किलोमीटर दूर दे दो, डेढ़ सौ किलोमीटर दूर दे दो, चार चार सौ किलोमीटर दूर, क्या मतलब है, कोई मतलब है क्या? नहीं। तो ये खेला खेलते हैं, ऐसे ही चलता है। साथ में करप्शन तो इसमें था ही अभी तक, इसमें कोई सुधार नहीं हुआ। बीपीएससी में तो थोड़ा बहुत दिख भी रहा है, इसमें क्या सुधार, अभी तक कोई सुधार नहीं हुआ। इसका होना चाहिए था कायदे से इनको पेपर देना चाहिए था, पेपर आप दे के आए, पेपर आपसे ले लिया जाता है वहीं पर, पेपर आपको मिलना चाहिए था, साथ में आंसर की जारी करना चाहिए था इनको, कुछ नहीं करते, सीधा रिजल्ट दे देते हैं। एक तो खेला ये भी है कि तीन शिफ्ट प्लस में ही एग्ज़ाम होगा, तीन शिफ्ट में, शिफ्ट में एग्ज़ाम होने का मतलब है नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन का मतलब ये है कि आप अलग-अलग पेपर दे रहे हैं, उसमें देखा जाएगा कि किसका नंबर कितना देना है, वो नॉर्मलाइज किया जाता है पेपर के स्टैंडर्ड को देख के, आप कितनी कितनी गलतियां कर रहे हैं। मान लीजिए आपने सौ अटेम्प्ट किया और आपकी एक्यूरेसी अच्छी है नब्बे, तो आपका हो सकता है कि नब्बे प्लस भी नंबर आ जाए, लेकिन आपने सौ किया, एक सौ दस किया और आपके भी आ रहे हैं पंचानवे, तो हो सकता है आपका ये नंबर नब्बे वाले से कम आ जाए। ये होता है नॉर्मलाइजेशन। नॉर्मलाइजेशन कोई अच्छी चीज़ नहीं है, तो नॉर्मलाइजेशन भी है इसमें।
ना आप पेपर दे रहे हो, ना आप रिजल्ट का आंसर की जारी करते हो, सीधा रिजल्ट दे देते हो। तो कैसे पता चलेगा बच्चों को मेरा क्या सही हुआ, मेरा क्या गलत हुआ? तो ये भी एक खेला यहाँ पे होता है। तो गाइस मैं क्या ही बताऊँ, अभी तक कोई सर्टेनिटी नहीं है, बट मैं ये कह सकता हूँ कि इन तमाम जो ये सारी चीज़ें हो रही हैं, इसमें आप अपने मनोबल को गिरने मत दो। मैं ये कहूँगा कि आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए revision, revision and practice. Revision कैसे कर सकते हो? मैक्सिमम एम सी क्यू देखो, मेरे भी चैनल पे एक प्लेलिस्ट है जिसमें मैंने आ, आ, दो दो तीन तीन हज़ार के जो एक एक एम सी क्यू हैं, एक एक सब्जेक्ट के, हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का, पॉलिटी का, ऐसे करके एक प्लेलिस्ट बना दिया है। मैक्सिमम पच्चीस तीस घंटे का प्लेलिस्ट है जिसमें करंट से लेकर सब कुछ है। मैथ और रीजनिंग मैंने उसमें नहीं डाला है क्योंकि मैथ और रीजनिंग मैं समझता हूँ कि प्रैक्टिस वाली चीज़ें आपको प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा। और आप ये सोच के ही चलो कि 26 को ही एग्ज़ाम होगा, 27 को ही एग्ज़ाम होगा। आप ये आगे का मत सोचो, पोस्टपोन होगा नहीं होगा ये मत सोचना। आप आप ये मान के चलो कि आपका एग्ज़ाम 26 या 27 को ही हो जाएगा, उसी हिसाब से अपनी तैयारी करो, सेट लगाओ। और यार ये तो कोशिश करेंगे आपको डिस्ट्रैक्ट कर देने का, लेकिन आपका माइंड आपके हाथ में होना चाहिए, डिस्टर्ब नहीं होना है और तैयारी जम के करनी है। तो खबर यही है कि वही अभी तक वेट ही कर रहे हैं सब, हम भी वेट कर रहे हैं, सब वेट कर रहे हैं कि कोई तो नोटिफिकेशन आ जाए, कुछ तो बताए ये लोग कि हाँ एग्ज़ाम इस दिन को ही होगा, या आगे बढ़ेगा तो इस दिन को बढ़ेगा, इस दिन को होगा। लेकिन आ, मैं ये मानता हूँ कि छब्बीस सत्ताईस की ही हिसाब से तैयारी होनी चाहिए। कोई अभी तक ऑफिशियल नोट ऐसा नहीं है। जो नोटिफिकेशन है मैं वो आपको दिखा देता हूँ। तो आई थिंक ये वो ये वो सूचना थी जो कि 9 सितंबर को जारी हुई थी। सबको पता ही होगा, ये देखा ही होगा, बट फिर भी बता देते हैं जिनको नहीं पता होगा। इसमें एक कैलेंडर जारी हो गया था, कैलेंडर टाइप का, जिसमें पहले से ही बता दिया गया कि 26 से 27, 26 से 27 नवंबर को एग्ज़ाम हो सकता है। और इसका जो है परीक्षा फल 20 से 30 की जनवरी 2023 के बीच में ही आ जाएगा, ये भी बता दिया गया था। मुख्य परीक्षा फरवरी 2023 में आवेदन पत्र आमंत्रण की तिथि होगी और परीक्षा जो है मुख्य का वो मार्च 2023 में, रिजल्ट उसका अप्रैल 2023 में और अनुशंसा का प्रेषण जो है मई जून 2023 में ही हो जाएगा। ये कैलेंडर तो है, लेकिन अब तक कोई ऐसी सूचना इससे रिलेटेड एक और जारी होनी चाहिए थी। और इनफैक्ट अब एडमिट कार्ड भी दे देना चाहिए यार, क्या टाइम है, 20 दिन पहले क्या एडमिट कार्ड नहीं जारी हो जाना चाहिए? बिल्कुल हो जाना चाहिए। तो देखते हैं, अभी तक तो कुछ इस पर निर्णय नहीं हुआ है। आपके लिए यही है कि आप तैयारी में लगे रहिए, अभी तक कोई चेंज नहीं है, आएगा तो अपडेट किया जाएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, बाय बाय।